Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So प्यारे बच्चों, हम चला रहे थे क्लास सर्कुलर मोशन की। एक्चुअली टॉपिक का नाम है मोशन इन अ प्लेन, और इस मोशन इन अ प्लेन में सर्कुलर मोशन भी एक टॉपिक है। क्यों है सर्कुलर मोशन एक टॉपिक, थोड़ी सी बात कर लीजिए, क्योंकि क्लासेस काफ़ी दिन पहले हुई थी, सो थोड़ा सा आउट ऑफ टच हो गए होंगे आप लोग, तो मैं बात कर लेता हूँ इसके बारे में। देखिए, जो सर्कुलर मोशन है ना, वो एक प्लानर मोशन है। जैसे कि मान लीजिए आप ये सर्कल है, तो इस सर्कल में अगर कोई मोशन हो रही किसी बॉडी की, तो आप ध्यान से देखो यहाँ पर दो एक्सेस हैं, एक एक्स एक्सेस है और एक कौन सी एक्सेस है, वाई एक्सेस। तो यदि कोई बॉडी कहीं पर भी है तो वो उसके मोशन को डिस्क्राइब करने के लिए दो एक्सेस का सहारा लिया जा सकता है। We can use two axes at a time to describe this motion, that's why the motion above is called circular motion. बच्चों, पर्टिकुलरली हमारे जो सिलेबस में है वो केवल आपका, तो यदि मैं सर्कुलर मोशन की बात करूँ तो सर्कुलर मोशन में मैंने आपको बताया था कि if a particle moving in a circle is called circular motion. अब सर्कुलर मोशन दो टाइप के हैं बच्चों, एक है uniform circular motion, okay, uniform circular motion जिसमें कि पार्टिकल की जो स्पीड है, मेरे वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, मैंने स्पीड बोला है, क्या बोला है, स्पीड। स्पीड जो होती है कांस्टेंट होती है, मतलब अगर ये विद डायरेक्शन we one है and this is with direction v two and this is with direction v three, so I am saying that vector v one is not equal to vector v two is not equal to vector v three. But अगर मैग्नीट्यूड की बात करो, सो वी वन का मॉड इक्वल्स टू वी टू का मॉड इक्वल्स टू वी थ्री का मॉड, एंड ये सारे के सारे मैग्नीट्यूड किसके इक्वल है, वी के इक्वल। मतलब हर जगह स्पीड क्या है बच्चों, इक्वल है। स्पीड क्या है, इक्वल है। विजिबल है बेटा, हर जगह स्पीड इक्वल है। और स्पीड इक्वल होने के कारण आपको पता है कि स्पीड इक्वल होने के कारण वेलोसिटी तो चेंज होगी। ओके, स्पीड इक्वल है, इस मोशन को कहा जाता है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, ठीक है ना, मतलब इसकी स्पीड इक्वल है। क्लियर हो गया, ओके। और फिक्स ओमेगा होगा, क्या होगा बच्चों, फिक्स ओमेगा। जैसे पंखा आपका घूम रहा है, एक फिक्स रेट रेवोल्यूशन से घूम रहा है, ऐसा नहीं कि पहले एक मिनट में साठ घूम जाए, साठ चक्कर घूम जाए, फिर अगले एक मिनट में पाँच सौ चक्कर घूम जाए, ऐसा तो नहीं हो रहा ना। हाँ, आपने एक बार स्टार्ट कर दिया, जब स्टार्ट करते हो तब वो बदलता जाता है, क्योंकि वो एक्सेलरेट होता है। क्या होता है, एक्सेलरेट होता है। मतलब यदि आप पंखा आपके पास लगा है तो अगर आप पंखे को स्टार्ट कर रहे हो या पंखे का नंबर बदल रहे हो, एक दो तीन चार पाँच, तो जब तक बदल रहे हो तब तक इसका ओमेगा बढ़ता जाएगा। यहाँ से यहाँ जाओगे तो ओमेगा क्या होगा, इंक्रीज होगा। क्या होगा, ओमेगा। बट आपने पाँच पे आकर के रोक दिया या चार पे आकर के रोक दिया तो ओमेगा बढ़ना बंद हो जाएगा, ओमेगा बढ़ना, ओमेगा कांस्टेंट हो जाएगा, और आपका हो गया alpha is equal to d omega by d t. Alpha कितना हो जाएगा, जीरो। कितना हो जाएगा अल्फा, सो यही यहाँ पर अल्फा जीरो हो जाएगा। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में अल्फा कितना हो जाएगा, जीरो। मतलब यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में कोई एंगुलर एक्सेलरेशन नहीं होता है, केवल और केवल एक ही एक्सेलरेशन होता है ड्यू टू वेलोसिटी चेंज, और वेलोसिटी चेंज के कारण वो एक्सेलरेशन सेंटर की ओर लगता है, और अगर वो ना लगेगा तो बॉडी कभी सर्कल में घूम नहीं सकती है। समझ में आया ना? अगर जिस भी किसी बॉडी को आपको घुमाना है सर्कल में, सो फोरमोस्ट है कि सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन को तो आना ही पड़ेगा, उसी की वजह से बॉडी सर्कल में घूमेगी। ठीक उसी तरीके से एग्जांपल है कि अगर आपको अपने दोस्त को सर्कल में घुमाना है तो उसकी टाई पकड़ के खींचना ही पड़ेगा, तभी वो घूमेगा। बिना टाई पकड़ के अपने तरफ खींचे आपका दोस्त किसी भी हालत में घूम नहीं सकता है। यस और नो? या किसी बच्चे को गोल गोल हाथ में लेके घुमाना है छोटे बच्चे को, तो उसके हाथ को पकड़ करके अपनी तरफ खींचना ही पड़ेगा, तभी वो बच्चा हवा में गोल गोल घूम पाएगा, अदरवाइज नहीं घूम पाएगा। बाल्टी पकड़ करके हम लोग एक्सपेरिमेंट करते रहे बचपन में, बाल्टी पकड़ लेते रहे, उसको गोल गोल घुमाते रहे, समझ गए ना। और तारीफ की बात है, ताज्जुब की बात है भाई साहब की बाल्टी पकड़ करके आप अगर ऊपर नीचे घुमा दें तो बाल्टी अगर टॉप मोस्ट कंडीशन पे है कुछ इस तरीके से, तो आप मुझे बताइए कि बाल्टी ये फुल भरी हुई है, क्या इसका पानी नीचे आएगा कि नहीं आएगा?
Yes sir.
नहीं आएगा पानी नीचे। समझ रहे हैं आप? आपने यदि कभी अभी कैसा डिब्बा लेके एक्सपेरिमेंट किया होगा, अगर डिब्बे को लेकर के घुमाया है आपने तो पानी कभी नीचे नहीं आएगा, क्योंकि उस समय ऊपर की ओर इस पर वर्चुअल फोर्स लगने लगता है। क्या लगने लगता है? Virtual force. Physics में एक बड़ी खतरनाक चीज़ है, बड़ी प्यारी चीज़ है, जिसका नाम है वर्चुअल फोर्स। इसे हिंदी में बोलते हैं छद्म बल। क्या बोलते हैं? छद्म बल, हाँ है ना, जो यूँ ही पैदा हो जाता है, अपने आप पैदा हो जाता है। समझ गए ना? हाँ, ये छद्म बल पैदा होता है। अब मैं आपको बताता हूँ कहाँ पर आपने छद्म बल देखा होगा। बेटा इसको वर्चुअल फोर्स भी बोलते हैं, इसे सूडो फोर्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पी से इस्तेमाल, P S U O D O, pseudo force बोलते हैं। अब आपने कहाँ देखा होगा सूडो फोर्स? जब आप कभी किसी कार पे बैठते हैं, यस और नो, और कार टर्निंग ट्रैक पे अंदर की ओर आती है, बोली हाँ है ना, तो आप बाहर की ओर खाते हैं झटका, बोली हाँ है ना। अगर कार के दरवाजे खुल जाएँ तो सीधे आप कहाँ जाएँगे? बाहर। कहाँ जाएँगे? बाहर। क्लियर हो गया ना, है ना? तो कार कभी देखा होगा आपने बहुत जोर से अगर मुड़ गई हो, है ना, और गल इस, तो इस तरीके से आप बिल्कुल एकदम यहाँ खुल, और आपने वो देखा होगा ब्रेक डांस वाला झूला, तो ब्रेक डांस वाले झूले में सबसे ध्यान रखा करो कि कोने पे मत बैठो, मजे चाहिए तो बीच में बैठो। क्या चाहिए? बीच में बैठो, क्योंकि ब्रेक डांस वाले झूले में बहुत जोर से एक्सेलरेट होता है वो, एंगुलर वेलोसिटी बहुत तेजी से चेंज होती है। तो जब ये इधर से इधर मुड़ता है तो इस वाले आदमी पे जोड़ आता है, तीनों मिलकर के इसको दबाते हैं, बोलो हाँ। और जब ये इधर से इधर जाता है इस डायरेक्शन में, तो तीनों मिलकर के किसको दबाते हैं? इसको, हाँ या ना। तो मजे मजे किसके रहते हैं? बीच वाले के। किसके रहते हैं? बीच वाले के। देखा कभी ब्रेक डांस झूला बैठे हो, है ना, बहुत खतरनाक होता है, बहुत ज़्यादा जोर से हिल होता है वो।
Yes.
तो भाई ये ब्रेक डांस झूला ये हुआ करता है, तो इसमें ये कंसेप्ट लगा करता है, इसमें एंगुलर एक्सेलरेशन बहुत ज़्यादा होता है। ओके, मतलब ओमेगा बहुत तेज़ी से चेंज होता है, पहले वो इधर घूमता है फिर एकदम से उल्टा घूमने लग जाता है, है ना, तो एंगुलर एक्सेलरेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो मैं बता रहा था आपको यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। दूसरा है, पहला है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, दूसरा है non uniform circular motion. Non uniform circular motion ये वही वाला सर्कुलर मोशन है जिसमें कि एंगुलर एक्सेलरेशन होता है, एंगुलर एक्सेलरेशन होता है। मतलब आप, आप आवाज़ सुनिएगा, पंखा जब स्टार्ट होता है ये यस और नो? तो स्टार्ट जब पंखा होता है तो इसकी स्पीड लगातार बढ़ती जाती है कि नहीं बढ़ती जाती है? बढ़ेगी ना। तो भाई साहब इसका स्टार्ट तो जीरो से हुआ था और जीरो से कहाँ तक पहुँचता? ओमेगा तक। तो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने के लिए एक्सेलरेट तो हुआ होगा, अगर एक्सेलरेट नहीं होता तो पहुँचता ही नहीं, हाँ या ना? तो ये जो ये, सर, ये सर्कुलर मोशन है पंखे के एक फाइनाइट स्पीड तक पहुँचने के बीच का, क्या ये यूनिफॉर्म है कि non uniform?
Non
Non uniform. कैसा मोशन है? नॉन यूनिफॉर्म, और इसमें अल्फा इन्वॉल्व होगा। आगे समझ में ना? तो इसको बोलते हैं नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। हमको बच्चों सिलेबस में केवल यूनिफॉर्म पढ़ना, बस, हमको नॉन यूनिफॉर्म नहीं पढ़ना। आइए, तो आज हमारे पास पढ़ने को क्या है? अब हमारे पास जो टॉपिक है बच्चों वो है application of uniform circular motion. बोलो बच्चों, समझ में आ रहा है? Application of uniform circular motion. Circular motion का, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का मैं एप्लीकेशन पढ़ा रहा हूं। ये आपके सिलेबस में तो नहीं है motion in a horizontal circle, but इससे जैसी बहुत सारी चीजें, इसलिए मैं इसको पढ़ा देता हूं। Motion in a horizontal circle, ठीक ना? मतलब एक हॉरिजॉन्टल सर्कल में आपका मोशन इसमें दिखाई देगा, कैसा होता है इस चीज को देखो। तो हॉरिजॉन्टल सर्कल का मोशन, जैसे आपने क्या किया, इसको एक धागा ले लिया और इस बीड्स को, मोती को धागे से बांध लिया, और मोती को धागे से बांध करके आप जो है, पहले शुरुआत में कैसा रखा था मोती, यूं रखा था, बोलो हाँ है ना? और फिर आपने डुलाना शुरू किया, हिलाना डुलाना, और एक पोजीशन आपने गेन कर ली कि ये जो मोती है कुछ इस रास्ते में सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है, यस और नो, है ना? तो ये कौन सा प्लेन है, कौन सा प्लेन है? हॉरिजॉन्टल प्लेन। कौन सा प्लेन है?
horizontal
और दूसरा प्लेन ये है कि आपने रस्सी ले ली, रस्सी में पत्थर बांध करके ये देखो ऐसा घुमाना शुरू कर दिया, यस और नो, <laughs> हाँ या ना? ये है वर्टिकल। ऐसे खेल अपने तरफ बहुत खेले जाते हैं, इसको अपन बोलते हैं क्या? वर्टिकल। क्या बोलते हैं ऐसे? वर्टिकल। समझ गए ना? इसमें बहुत सावधानी रखनी पड़ती है, पता चले अपने ही मुंह में लग जाता आके, ठीक है ना? इसको एडजस्ट करना पड़ता है। और ये क्या है अपना हॉरिजॉन्टल है, तो हॉरिजॉन्टल प्लेन में ऐसे ऐसे घुमा रहा है, अपन ऊपर खड़े हुए हैं, अपनी उंगली है, उंगली से धागा पकड़ा हुआ है और ये नीचे घूम रहा है मोती, हाँ या ना? तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि इसमें जो है ये एंगल कितना होगा, कभी भी पूछ लेगा एंगल कितना है, वेलोसिटी कितनी है, टाइम पीरियड कितना है, फ्रिक्वेंसी कितनी है, ये सब पूछ लेगा। अब एक बात मैं बता दूं, टाइम पीरियड की जब भी बात करते हो भाई साहब, टाइम पीरियड की बात करते हो तो यूनिफॉर्म में आप बात करो टाइम पीरियड की, क्योंकि यूनिफॉर्म का टाइम पीरियड क्या होता है? फिक्स। जैसे अर्थ है, अर्थ का टाइम पीरियड क्या है? फिक्स, 364.25 डेज, हाँ है ना? बोले यस और नो। अगर अर्थ तेज कभी स्लो कभी घूम रही होती तो उसका टाइम पीरियड फिक्स होता क्या? नहीं। तो यूनिफॉर्म जो मोशन में टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है बेटा याद कर लो, time period is equal to angular displacement एक बार का अपॉन, उल्टा बोल गया, omega is equal to two pi by T, angular velocity is equal to two pi by T. समझ गए ना? Angular velocity equal to two pi by T. तो ये है टू पाई, क्या है भाई साहब टू पाई? एक चक्कर में होने वाला एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, ये पूरा आ गया, बोलो यस और नो। और एक चक्कर में डिस्प्लेसमेंट के लिए जो टाइम लगेगा उसको क्या बोलोगे? वन टाइम पीरियड। क्या बोलोगे? वन टाइम। तो भैया T is equal to two pi upon omega. बोलो बना समझ में क्या नहीं आया? आ गया? तो बेटा ये बहुत काम का फॉर्मूला नोट कर लो कॉपी में, T is equal to two pi upon M omega. Uniform circular motion का time period T is equal to two pi upon omega. Omega क्या है? Angular velocity. Angular velocity की यूनिट क्या होती है? Radian per second, radian per second. बोलो यस और नो। टू पाई क्या भाई साहब? टू पाई भी तो रेडियन ही है, तो रेडियन से रेडियन कैंसिल हो गया, सेकंड पलटी मार के ऊपर आ गया, तो बच्चे क्या बन गया? सेकंड बन गया। बोलो क्लियर है? तो सारा का सारा मामला यहाँ से सेट हो चुका है। अपने टू पाई की बात कर ली। अब चलो आ जाते हैं अपने मेन कार्यक्रम पे, जिसके लिए हम यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं। तो हम पढ़ने वाले हैं हॉरिजॉन्टल कोनिकल पेंडुलम। तो कोनिकल पेंडुलम क्या है? It is consist of a body attract to the string of the length L. बेटा एक एल लंबाई की एक स्ट्रिंग ले लो, ओके, और ये इसको हमने हॉरिजॉन्टल सर्कल में घुमाना है विद यूनिफॉर्म स्पीड। बेटा जितना भी हम कलाकारी कर पाएँगे बस इसी के साथ कर पाएँगे, यूनिफॉर्म स्पीड, क्योंकि अगर आपने नॉन यूनिफॉर्म स्पीड कर दी तो हमारी दिक्कतें बहुत बढ़ जाएँगी। टेंजेंशियल एक्सेलेरेशन आ जाएगा, अल्फा आ जाएगा, बोलो हाँ या ना, सर्कुलर ये, ये तो रहेगा ही अपना सेंट्रिपिटल, बहुत सारे एक्सेलेरेशन कूद पड़ेंगे, फिर अपन को दिक्कत बनेगी। तो अपन जितना भी काम कर रहे हैं किसमें कर रहे हैं?
Uniform.
Uniform circular motion, uniform speed. अब चलो भाई, let the string traces out a cone in the space. अब ये देखो बेटा, कोन बनाएगी कि नहीं बनाएगी बताओ? इधर भी तो आएगा ना, तो कोन बनेगा कि नहीं बनेगा? कोन क्या होता है? ये होता है यार पुंगी, हैप्पी बर्थडे वाली। कोन बनाएगा कि नहीं बनाएगा? बनाएगा ना। चलो अब देखो भाई, यहाँ पर सीन शुरू करते हैं। यहाँ मान लो किसी पोजीशन पर ये है, ये है मोती, बोलो हाँ है ना। तो मोती की लंबाई एल है, मोती की लंबाई क्या है? एल। अब एल लंबाई पर टेंशन लगेगा टी, क्या लगेगा टेंशन? टी। टेंशन हमेशा पार्टिकल से दूर की ओर लगता है बेटा, ये टेंशन टी लग गया। तो अगर ये एंगल थीटा है बच्चों, तो बोलो ये वाला एंगल भी कितना होगा? थीटा, हाँ या ना। अब टी का थीटा की डायरेक्शन में कंपोनेंट क्या बोलेगा? टी कॉस थीटा। टूटेगा कि नहीं टूटेगा? पढ़े हो ना, टी का ये देखो थीटा की डायरेक्शन में कंपोनेंट क्या टूटेगा? टी कॉस थीटा। और टी का थीटा के परपेंडिकुलर कंपोनेंट क्या टूटेगा बेटा? टी साइन थीटा। बोले यस और नो। और T sine theta, T sine theta को कौन प्रोवाइड करेगा? M V square. T sine theta क्या प्रोवाइड करेगा? M V square upon R, क्योंकि टी साइन थीटा कहां लग रहा है? सेंटर की तरफ। और जब आप किसी का यूनिफॉर्म मोशन कराना चाह रहे हो, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कराना चाह रहे हो, तो आपको किसकी जरूरत पड़ेगी? M V square upon R की। तो कौन है वो जो प्रोवाइड करेगा M V square upon R? Answer क्या बना? T sine theta. आई बात समझ में ना?
मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ के तुम्हें खींचा और तुम्हें घुमाना शुरू कर दिया, तो मेरे हाथ का खिंचाव ही तो टी सेंट्रीपिटल फोर्स देगा कि नहीं देगा? बोलो, बस वही करना है। तो आइए देखिए, tension in the string T, weight of the bob M G, दो पार्ट का दो पार्ट बन जाएँगे यहाँ पे, एक बन जाएगा टी साइन थीटा, एक बन जाएगा T cos theta. T sine theta कितना है? M V square upon R. बोलो एग्री कि नॉट एग्री? और टी कॉस थीटा कितना है? एम जी। तो देखिए टी साइन थीटा है M V square upon R, मैं यहाँ पे लिखता हूँ T sine theta is equal to M V square upon R. क्या प्रोवाइड कर रहा? अंदर की तरफ का फोर्स। बोलो हाँ है ना? एंड टी कॉस थीटा जो नीचे जा रहा है, इधर इधर जा रहा है टी कॉस थीटा, वो किससे बैलेंस हो रहा है बेटा? एम जी से, मोती के वेट से। बोलो हाँ है ना? तो टी कॉस थीटा जो है बच्चों वो किससे बैलेंस हो रहा है? एम जी से। दोनों को डिवाइड कर दो, टी से टी क्या हो गया बच्चे? कैंसिल। साइन अपॉन कॉस कितना हो गया बेटा? टेन थीटा। एम से एम क्या हो गया? कैंसिल। बेटा जी क्या हो गया? V square upon R G, ठीक है, V square upon R G आ गया।
R R G
तो V square upon R G यहां से क्या मिल जाएगा बेटा? यहां से we square निकाल लो, तो वी स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया? R G tan theta, so V equals to under root R G. समझ में आ गया? एनी प्रॉब्लम? ये कहलाती है वेलोसिटी या स्पीड। क्या है बेटा ये? स्पीड। समझ गए ना? और अगर डायरेक्शन के साथ इन्वॉल्व कर दोगे तो ये लीनियर वेलोसिटी कहलाएगी। फिलहाल तो मैं स्पीड की बात करूंगा, समझ में आया ना? अब चलिए टाइम पीरियड की बात कर लेते हैं। तो अभी मैंने बताया time period equal to two pi upon omega, है ना? या अगर बात की जाए वैसे two pi r upon V, कैसे आ गया देख लो। T is equal to two pi upon omega, बोलो ये सुनो। And you know V is equal to होता है R omega, radius into omega, हाँ है ना? तो ओमेगा इक्वल टू कितना हो गया बेटा? V upon R, omega equal to V upon R. तो यहाँ से पुट कर दो बेटा, T is equal to two pi, यहाँ पे कितना जाएगा बेटा? We by are, are ऊपर चला जाएगा बेटा, कितना हो गया? टू पाई आर अपॉन कितना? वी। और वैसे भी देख लो time is equal to distance upon speed, तो डिस्टेंस कितनी होगी एक चक्कर की? टू पाई आर, और स्पीड कितनी है? वी, तो two pi r upon V. तो बेटा टू पाई आर और वी की जगह बेटा अपन ने निकाला है, बोलो कितना? Under root R G tan theta. बोलो क्लियर है? तो ये आ गया time period of the simple conical pendulum, T pi upon R G tan theta. अब एक काम कर सकते हो आप इसको, एक मिनट, हाँ ठीक है, आर स्मॉल एक जगह कैपिटल, कैपिटल ही ले लो या तो स्मॉल ही ले लो, मैंने गलती कर दी, दो दो रेडियस ले ली, एक स्मॉल ले ली और एक कैपिटल, तो कंफ्यूज मत होना बच्चा, फिलहाल यहाँ के लिए स्मॉल आर कैपिटल आर दोनों क्या है? इक्वल है। अब ये बताओ इस आर को मैं क्या दो बार root R into root R लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता? तो एक रूट आर से एक रूट आर क्या हो गया?
cancel
कैंसिल हो गया। तो ऊपर कितना हो गया बेटा? टू पाई तो बाहर बैठा रहो, ऊपर इसको साथ में ले लो रूट के, root R upon G tan theta. बोलो समझ में आया कि नहीं आया? तो ये बन गया बेटा formula root R upon G tan theta. ठीक है, कोई प्रॉब्लम बन जाएगा है ना?
अब आप कहोगे सर ये टेन थीटा की जगह एल एल कहाँ से आ गया? बेटा ये टेन है ना, इसको टेन को इन्हें कॉस में ले गया है, ठीक है ना? टेन को किसमें ले गया है? कॉस में। छोड़ दो, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आपका इतना काम में काम चल जाएगा, बस root R upon G tan theta. चलिए तो यहाँ पर ये बात खत्म होती है। I hope clear हो गया आपको, बच्चा वो समझ में आ गया सबको? ठीक है, इसको आप लोग बाद में नोट्स से लिख लीजिएगा। बच्चों देखिए नॉन यूनिफॉर्म मैंने वैसे पढ़ाई दिया है, ऑलमोस्ट बताया था मैंने कि नॉन यूनिफॉर्म में दो एक्सेलरेशन काम करते हैं बेटा, एक सेंट्रिपिटल और एक टेंजेंशियल। सेंट्रिपिटल और एक, चलो पार्क में चले, चलो बच्चों को लेकर के वही घुमाएँगे, है ना, और उनको थपकी मारेंगे तो उनकी गाड़ी जोर से बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी?
Tangent.
यस सर, वही है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। ठीक है बच्चे, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। फिर मैंने क्या बताया था बेटा, A T is equal to alpha cross R and A C equal to omega cross V. यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया था, यस और नो। अब टेंजेंशियल का जो फोर्स लगेगा, force equal to mass into acceleration, mass into, तो tangential force F T equal to M into A T, ये हो गया।
Acceleration.
एंड टेंजेंशियल जो आपके पास में centripetal acceleration, centripetal force equal to F C equal to mass into acceleration A C M V square upon R या एम आर ओमेगा स्क्वायर। फिर इसके बाद मैंने बताया था नेट फोर्स जो बनेगा F equal to M A, F equal to M A. दो याद होगा आप लोग को, दो परपेंडिकुलर लगते थे, एक लगता था सेंटर की तरफ, सॉरी ऐसा लगता था बेटा, एक लगता था सेंटर की तरफ और एक लगता था टेंजेंशियल। बोली हाँ है ना। तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट निकला था, क्योंकि ये दोनों 90 डिग्री पे थे तो इतना आया था, आया था कि नहीं आया था? तो total force equal to mass into total acceleration, बोलो हाँ, equal to mass into total acceleration का मैग्नीट्यूड कितना आएगा, under root A T square plus A C square. So now अब इन नेट एक्सेलरेशन की बात की जाए वेक्टर फॉर्म में, तो A vector equal to A centripetal plus A T, ये तो हम पहले ही निकाल चुके, बोलो निकाले कि नहीं निकाले हो, मतलब ये कुल मिला के अपना जो नॉन यूनिफॉर्म भी है वो भी अपन ने कर लिया था। Definition, if the speed of the particle in a circle acceleration changes with respect to time, in a circular motion changes with respect to time, मतलब स्पीड लगातार बढ़ेगी, स्पीड लगातार बढ़ेगी या घटेगी, व्हाटएवर जो भी है। तो मान लो अगर स्पीड लगातार बढ़ेगी, v अगर लगातार बढ़ेगा तो ओमेगा भी क्या होगा, लगातार बढ़ेगा, बोलो है ना। मतलब पहले आराम आराम से झूला घूम रहा था, फिर मैंने और जोर से घुमाया, और जोर से घुमाया, तो झूला और तेजी से घूमता जाएगा, मतलब एक्सेलरेशन में बढ़ा रहा हूँ, यस और नो। तो अब यहाँ पर क्या काम करेगा बेटा, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जिंदाबाद, बोलो हाँ है ना, ये लिखा है। V is not constant, magnitude of and omega is not constant, दोनों बदलेंगे, हाँ है ना। जब दोनों बदलेंगे तो v होगा, ओमेगा होगा, और ओमेगा होगा तो कौन होगा, अल्फा होगा, क्या होगा, अल्फा। तो आपको अल्फा भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। चलो आ गया बच्चों समझ में, कोई दिक्कत तो नहीं ना, एनी प्रॉब्लम? चलो बहुत बढ़िया। चलिए बच्चों बहुत बढ़िया एक चीज आ गई आपके लिए बच्चों, लिखिए। अब देखो अगर आपके पास में, अगर आपके पास में यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड सर्कुलर मोशन है, कौन सा मोशन? अभी आपने पहले क्या था, for uniformly accelerated linear motion, ये क्या था, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड, बोलो हाँ या ना, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मतलब ए एक्सेलरेशन से कॉन्स्टेंटली गाड़ी आगे बढ़ रही थी, तब वहाँ पर था क्या, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड लीनियर मोशन। अब मैं बात कर रहा हूँ यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड सर्कुलर मोशन। तो बेटा अब इसके रूल्स याद कर लो, इनकी इक्वेशंस याद कर लो बेटा, मैं आपको इक्वेशंस बता देता हूँ इनकी क्या होती हैं। देखिए बेटा बहुत ही सिंपल है, गाड़ी सर्कल कोई पॉइंट है, अब इसमें स्पीड, स्टार्टिंग स्पीड ओमेगा वन, क्या है बेटा ओमेगा वन, ये इसको ओमेगा नॉट मान लो, ओमेगा नॉट। अब देखना मेरी आवाज़ सुनना और उससे देखना स्पीड बढ़ता क्या, हम्म, बोलो तेज हो गया ना, पहले इस, पहले यहाँ पे स्लोअर एंगल ट्रेवल किया है, फिर यहाँ पे तेजी से एंगल ट्रेवल कर रहा है, मतलब स्पीड बढ़ गई है यहाँ पे, ओमेगा हो गई, क्या हो गई omega.
Omega
Initial velocity omega naught, final velocity omega. Time कितना लगा वही टी, टाइम कितना लगा टी। अब एंगुलर एक्सेलरेशन कितना बन जाएगा अल्फा, अब वो कांस्टेंट है, क्या है वो कांस्टेंट है। What is alpha equal to d omega by d t, clear. Now formula देखो बेटा क्या था वहां पे, v equal to u plus A T, v equal to u plus A T. यहां पर चेंज कर दो, v की जगह क्या है बेटा final angular velocity omega equal to omega naught plus alpha t, बोले यस और नो। नाउ वहां पे क्या था बेटा s equal to U T plus half A T square. यहां पे क्या हो जाएगा बच्चे, s की जगह क्या है थीटा, कितना एंगल बेटा थीटा। ये देखो वहां लीनियर डिस्प्लेसमेंट था ना, यहां पर तो मामला एंगल का है, omega naught t plus half alpha t square, बोलो पक्का। Now v square equal to u square plus two A S, वहां था। Now v square equal to कितना हो गया बेटा omega square equal to omega naught square plus two A ना हाँ, अल्फा और यहाँ पे क्या थीटा। और वहां पे मैंने पढ़ाया था एंथ एंथ सेकेंड में चली गई डिस्प्लेसमेंट, एंथ सेकेंड में चली गई u plus A by two bracket में टू एन माइनस वन, याद आया। यहां पे एंथ सेकेंड में चला गया angle theta nth equal to u की जगह क्या है बेटा omega naught plus alpha by two bracket में टू एन माइनस, बोलो क्लियर है। ये देख लो भाई सारी चीजें, ये है लीनियर और ये है सर्कुलर, समझ गया ना। सर्कुलर भी कैसा वाला, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड, यहां पर अल्फा कांस्टेंट है, अल्फा क्या बेटा कांस्टेंट, तभी तो ये लॉ लगेगा, अदरवाइज ये लॉ नहीं लग पाएगा। तो बोलो बच्चा पार्टी क्लियर एकदम बेटा, कोई दिक्कत तो ना है, पक्का ना? हाँ भाई बोलो क्या दिक्कत है, ठीक है। चलिए तो यहां पर आने के बाद अब अगला हम पढ़ते हैं अगला एप्लीकेशन सर्कुलर मोशन का, यूनिफॉर्मली सर्कुलर मोशन का, सर्कुलर टर्निंग ऑफ रोड। गाड़ी किसी फ्लैट रोड में सर्कल कैसे टर्न करती है ये बताइए। दुनिया का कोई भी सर्कुलर मोशन क्या बिना सेंट्रिपेटल फोर्स के हो सकता है?
no sir.
नहीं हो सकता। आप याद कर लेना कि दोस्त को घुमाना है तो टाई तो पकड़नी पड़ेगी, पक्की बात ना। तो बेटा अगर कार को भी घुमाना है सर्कुलर रोड पे, अगर कार को भी घुमाना है अगर फ्लैट रोड है, ये देखिए, ये आपका फ्लैट रोड है और इस फ्लैट रोड में यहाँ से ये कार आ रही है, आ रही है बेटा? और कार को फ्लैट रोड में अगर यहाँ पर टर्न मारना है तो इस टर्न को मारने के लिए कार को, यहाँ पे कार आ रही है, कार आते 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 कार ने जबरदस्त टर्न मारा है। इस टर्न को मारने के लिए कार को सेंट्रिपेटल फोर्स चाहिए कि नहीं चाहिए? बोलो चाहिए कि नहीं चाहिए? मतलब कार को टर्न कराने के लिए, कार सपोज यहाँ पर है तो कार पर एक सेंट्रिपेटल फोर्स होना बहुत जरूरी है। बोलो हाँ है ना? अब सेंट्रिपेटल फोर्स कौन प्रोवाइड करेगा? सेंट्रिपेटल फोर्स कौन प्रोवाइड करेगा? आप देखो जरा, कार पर विचार करो बेटा, ये एक सर्कुलर पाथ है और यहाँ पर कार आ रही है, पे पे ये कार चली आ रही है, कार के चक्के हैं, दिख गया? अब बेटा देखो, कार यदि यहाँ पर मुड़ती है अंदर की तरफ, हाँ या ना? कार यदि इस तरीके से अंदर की तरफ आना चाहती है, है ना, तो कार पर खिंचाओ, जैसे तुम हो, यदि यहाँ पर खिड़की खोल के बैठा दिया जाए तुमको, दरवाजा खोल के, तो तुम कहाँ पर फेंकोगे? बाहर। मतलब कि तुम बाहर की ओर फेंकोगे, क्लियर है ना? तुम बाहर की ओर फेंकोगे, मतलब कार के चकों पर, क्योंकि फेंकने की टेंडेंसी बाहर है, मोशन कहाँ होगा? बाहर। मोशन कहाँ होगा? बाहर, है ना? तो मोशन के अपोजिट फ्रिक्शन फोर्स कहाँ लगेगा? अंदर। कहाँ लगेगा? अंदर। बोलो हाँ या ना? देखना भाई साहब, ये अब समझो बच्चों, कहोगे फ्रिक्शन फोर्स क्या हो गया सर, कहाँ से आ गया? मैं यदि इस बॉटल को घुसेड़ूं, इस पे चलाऊं, बोलो हाँ, तो इस पर क्रैक्स के निशान आगे की तरफ बनेंगे कि पीछे की तरफ?
पीछे।
हाँ, कहाँ बनेंगे? पीछे की तरफ। स्याही पड़ी हुई है किसी सरफेस पे और आप उसके ऊपर पेपर को सरक दो, सरका दो, तो निशान कहाँ बनेंगे? पीछे की तरफ, आगे की तरफ नहीं बनेंगे, हाँ या ना? तो कार बाहर की तरफ खींचने का प्रयास कर रही है सवारियों को और अपने आप को, तो फ्रिक्शन कहाँ लगेगा? अंदर। और यही फ्रिक्शन फोर्स क्या बन जाएगा? सेंट्रिपेटल फोर्स। समझ में आया? अब बोलोगे सर फ्रिक्शन फोर्स क्या होता है बेटा? तो काम की चीज थोड़ी सी याद रख लो बेटा, फ्रिक्शन फोर्स कोई सरफेस है अगर, किसी सरफेस पे लगने वाला फ्रिक्शन फोर्स होता है बेटा म्यू इंटू आर. ये कोई सरफेस है, ये, ये क्या है? ये सरफेस है और इस पर ये ब्लॉक मूव कर रहा है। क्या कर रहा है? ब्लॉक मूव कर रहा है। तो ब्लॉक आगे मूव करेगा तो फ्रिक्शन कहाँ लगेगा? पीछे। कहाँ लगेगा? पीछे। कितना लगेगा फ्रिक्शन बेटा? फ्रिक्शन ये है, ये है नॉर्मल रिएक्शन आर. क्या है नॉर्मल रिएक्शन? आर. आर मतलब नीचे लगेगा एक्शन, एक्शन कितना होगा? एम जी। एक्शन कितना होगा? एम जी। जैसे मैंने ये तुम्हारे सिर को दबाया तो मेरा एक्शन है, बदले में तुम्हारा सिर भी मुझे ऊपर फोर्स दे रहा है, वो है रिएक्शन। क्या है वो? रिएक्शन। पढ़ा भी होगा नाइन्थ क्लास में, every action has equal and opposite reaction.
तो बेटा ये हो गया रिएक्शन। अब फ्रिक्शन फोर्स की मीनिंग जान लो बेटा, फ्रिक्शन फोर्स इक्वल टू होता है म्यू इंटू आर। फिलहाल म्यू की जगह म्यू और आर किसके इक्वल है, एम जी के इक्वल है कि नहीं है? आर इक्वल टू कितना है, एम जी। तो ये क्या हो गया, mu M G, mu M मतलब इस तरफ जो लग रहा है फ्रिक्शन फोर्स वो कितना है, म्यू एम। पक्की बात, ये फ्रिक्शन फोर्स हो गया। आ जाओ फिर देखते हैं। तो बच्चों ये देखो, हाँ ये फ्रिक्शन फोर्स है, बोलो हाँ, ये क्या है, फ्रिक्शन फोर्स। ये फ्रिक्शन फोर्स है, ये इक्वेट करेगा, बराबर करेगा किसको, M V square upon R को, M V square upon R को। ये minimum M V square upon R से ज्यादा हो जाए, कम ना होए। कम होगा तो गाड़ी पलट जाएगी बिल्कुल डिब्बी के जैसे बाहर की तरफ। कहां पलटेगी? मोड़ में जो गाड़ियां गिरती हैं वो बेटा कभी अंदर नहीं गिरती हैं, कहां गिरती हैं? बाहर। क्योंकि तुम्हारा सोच लो दरवाजा खुला होगा तो तुम कहां गिरोगे, बाहर ही तो जाओगे ना। तो मोड़ में जो गाड़ियां गिरती हैं वो कभी अंदर की तरफ नहीं गिरती, कहां गिरती हैं? बाहर। क्योंकि अगर एफर्टेबल फ्रिक्शन नहीं बना, समझ गए ना, तो चली जाएगी गाड़ी बाहर, स्किड कर जाएगी, फिसल जाएगी बाहर की तरफ। समझ में आया? तो ज्यादा कौन होना चाहिए, म्यू एम जी, हाँ या ना? म्यू एम जी की value M V square upon R से क्या होनी चाहिए, ज्यादा, क्योंकि ये तो फ्रिक्शन है ना बेटा, और ये क्या मिनिमम रिक्वायरमेंट है। M V square upon R क्या है बेटा, मिनिमम रिक्वायरमेंट, हाँ या ना? मैंने कहा घूमने के लिए तुम्हें घूमने के लिए 10 न्यूटन चाहिए, कितने घूमने के लिए कितने, 10 न्यूटन, और मैंने 12 न्यूटन दे दिया तो क्या नुकसान है, 10 में से घूम जाना।
Yes sir.
बोलो ऐसा नो, 10 में से क्या करना, घूम जाना, कोई दिक्कत नहीं है।
घूम जाए।
तो मतलब M V square upon R घूमने वाला है, और M V square upon R से हमेशा क्या होगा, फ्रिक्शन फोर्स ज्यादा, मतलब म्यू एम जी की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा होगी। बोलो समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
क्लियर ना बेटा? चलो तो इसको रीड कर देता हूं। When a vehicle takes turn on a circular path, it requires centripetal force. The tire get tendency to skid outward. Tire की टेंडेंसी होती क्या? स्किड आउटवर्ड, बाहर खींचने की। If the frictional force provide the required centripetal force, then vehicle can move in the circular path safely. For the safe turn, friction force should be greater than required centripetal force. जितने की जरूरत है उससे ज्यादा होना चाहिए फ्रिक्शन फोर्स, हाँ या ना? So mu M G should be greater और इक्वल, क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू कितनी, mu greater mu M G कितनी है फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू, म्यू एम जी। पढ़ाई ना अभी, फ्रिक्शन फोर्स कितना होता है बेटा फिर से देख लो। फ्रिक्शन फोर्स होता है, फ्रिक्शन फोर्स की डेफिनेशन अभी मैं अगला चैप्टर पढ़ाऊंगा तो पढ़ाऊंगा mu into R, mu into R, R मतलब रिएक्शन। अब यहां पर बेटा फ्लैट रोड है ना, तो रिएक्शन कितना बनेगा इसका, एम जी, क्योंकि नीचे लग रहा है एक्शन तो ऊपर बनेगा रिएक्शन, तो R equal to M G, तो ये बनेगा कितना, म्यू एम जी। बोलो हाँ या ना, पक्का? So mu M G greater than और equal to V square upon R. चलो इसको थोड़ा मैं आपके लिए सॉल्व कर देता हूं। Mu M G greater than और equal to V square upon R.
Mu m g greater than or equal to v square upon r. M v square upon r होगा, M v square upon r centripetal force से।
M V square
एम से एम क्या हो जाएगा बेटा? कैंसिल, सॉरी एम से एम क्या हो गया?
cancel.
Cancel. बोलिए यस और नो। तो v square upon r is less than or equal to, देखो क्यों इस तरफ चोंच, चोंच बंद है, मैंने पलट दिया। We square की तरफ चोंच क्या है? बंद है, देख लो ना, हाँ या ना, है कि नहीं है? तो मैंने इसको पलट करके लिख दिया। तो v square upon r less than कितना? Mu g, yes और no? So v square less than mu r g, so v is less than or equal to mu r g. Done बेटा,
Yes sir.
ठीक है। मतलब मिनिमम सेफ वेलोसिटी जो होगी सेफ टर्न के लिए क्या होगी? म्यू आर जी। क्या होगी?
Mu R
या उससे कम, या उससे कम। तो देख रहे हो भाई साहब, मतलब जो वेलोसिटी है एक लिमिटेड वैल्यू से कम होनी चाहिए। अगर एक लिमिटेड वैल्यू से ज़्यादा फ्लैट रोड में टर्न मारा तो गाड़ी क्या हो जाएगी? पलट जाएगी। इसलिए फ्लैट रोड में गाड़ी का टर्न मारना इतना आसान नहीं होता है।
नहीं है।
इसलिए आपने फार्मूला रेसिंग देखी होगी, फार्मूला रेसिंग में जो ट्रैक बनाए जाते हैं वो बिल्कुल ऊपर की तरफ वाले बहुत पट्टे ऊपर की तरफ बनाए जाते हैं। बोलो हाँ है ना? ऊपर वाले क्या होते हैं? मोटे ऊँचे। यस और नो? यस और नो, है ना? मतलब इनका पर्टिकुलरली एंगल होता है। नीचे वाले ट्रैक ऐसे रहते हैं, ऊपर वाला ट्रैक थोड़ा उठा हुआ रहता है। कभी हाईवे में गए हो टर्निंग पे, तो हाईवे में टर्निंग पे जो दूसरा वाला पार्ट होता है वो ऊपर उठा रहता है, पानी डालोगे तो ढलान में नीचे गिर जाएगा। यस और नो, है ना?
Yes sir.
तो इसको बोलते हैं बैंकिंग ऑफ रोड। क्या बोलते हैं? Banking of road. अगर फ्लैट रोड पे स्पीड ज्यादा है तो आप कभी फोर व्हीलर को संभाल नहीं पाओगे, गाड़ी पक्का पलट जाएगी अगर एक सेफ वेलोसिटी से ज्यादा है तो, ठीक है ना? हाँ, इसलिए टू फोर व्हीलर चलाने में बहुत ध्यान रखना पड़ता है, है ना? आप सोचोगे मैं गाड़ी मोड़ लूँगा, गाड़ी पलट जाएगी। It is the maximum speed by which vehicle can make turn. इससे ज्यादा स्पीड नहीं होनी चाहिए, इससे कम, म्यू आर जी से कम। बोलो हाँ या ना? Here R is the radius of the circular path and mu is the coefficient of friction. बोलो आर क्या है? रेडियस है, और म्यू क्या है? Coefficient of friction. याद करना अगले चैप्टर में आएगा कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। बेटा अलग-अलग टाइप की रोड और उनका अलग-अलग टाइप का म्यू। जिसकी रोड की रफनेस ज्यादा है उसका म्यू ज्यादा होगा, और जिसकी रोड की रफनेस कम है उसका म्यू क्या होगा? कम होगा। चिकनी रोड का म्यू कम होगा और खुरदुरी रोड का म्यू ज्यादा होगा। समझ में आ गया? इसको म्यू बोलते हैं। Here friction force provide the required centripetal force. सौ की सीधी एक बात, सेंट्रिपिटल फोर्स किसने दिया?
Friction.
Friction force ने। किसने दिया?
Friction.
Friction force ने दिया। कोई दिक्कत, Any problem बच्चों?
No sir. No sir.
चलिए, skidding of an object due to a rotating platform. Skidding की बात कर लेंगे। स्किड कब करेगा? म्यू एम जी ज़्यादा हो जाएगा, एम आर ओ स्क्वायर ज़्यादा हो जाएगा तो स्किड कर जाएगा।
चलिए देखिए, देख ही लेते हैं स्किड में क्या है बेटा। ये देखो, मान के चलो कि ये बेटा एक तश्तरी यानी कि प्लेट घूम रही है, बोल बहुत जोर से बोलो हाँ या ना। ये प्लेट बहुत जोर से घूम रही है।
घूम रही
यहाँ मैं सिक्का रखूँगा, बोलो हाँ। पहले पहले रुकी थी तश्तरी, पहले क्या थी, रुकी थी। फिर मैंने उसके ऊपर रुके हुए में एक सिक्का रख दिया और मैंने तश्तरी को घुमाना शुरू कर दिया। तुम सोचो जरा, तुम हो वहाँ बैठ करके, तो पहले दो तीन चक्कर तो आराम से घूमोगे, बोलो हाँ। उसके बाद जैसे जैसे तश्तरी तेज होगी, जैसे जैसे तश्तरी तेज होगी, बोलो यस और नो, तो जैसे जैसे तश्तरी तेज होगी तो तुम पर बाहर की तरफ एक अनचाहा फोर्स लगने लगेगा, बोलो यस और नो, लगेगा कि नहीं लगेगा?
Yes sir.
जैसे जैसे तश्तरी तेज होगी वैसे वैसे बाहर अनचाहा फोर्स लगने लगेगा। इसको कर सकते हो, ये पानी की बोतल है, इसको हाथ में उठा लो और धीरे धीरे घूमना शुरू करो। थोड़ी देर बाद देखना कि ये पानी की बोतल का पूरा पानी कहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा। समझ गए ना? ये जो है पानी की बोतल का पूरा पानी कहाँ जाएगा, स्लो मोशन में दिखा नहीं सकता हूँ, पूरा पानी कहाँ जाएगा, पीछे आ जाएगा। कहाँ जाएगा, पीछे आ जाएगा।
पीछे
मेरे कहने का मतलब है कि अगर यदि ये सिक्का गिरता है, यदि ये सिक्का गिरता है, भाई देखो ये सिक्का गिरेगा, इसका मतलब इसका सेंट्रिपेटल फोर्स क्या हो गया, कम हो गया।
गिर
क्या हो गया, सेंट्रिपेटल फोर्स कम हो गया, और फ्रिक्शन फोर्स क्या हो गया, ज्यादा। On a rotating platform to avoid the skidding of an object, mass m placed in a distance, हाँ avoid the skidding, sorry बच्चों, on a rotating platform to avoid the skidding, skidding रोकने के लिए, अब स्किड कहाँ करेगा भैया, यहाँ, बोलो हाँ, स्किड कहाँ करेगा, बाहर करेगा ना, तो फ्रिक्शन कहाँ लगेगा, अंदर। फ्रिक्शन क्या लगेगा, अंदर।
अंदर।
मतलब जितना ज्यादा फ्रिक्शन होगा उसके स्किड करने के चांसेस उतने क्या है, कम है। हाँ या ना? ये तुम खुद सोच लो अपने आप को बिठाल करके इस तश्तरी के अंदर, जितना ज्यादा फ्रिक्शन होगा तुम तश्तरी को उतने अच्छे से पकड़े रहोगे, हाँ या ना, और बाहर जाने के चांसेस कम है। तो सेंट्रिपेटल फोर्स बिल्कुल ऊपर वाली कंडीशन, लेस किससे, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन से, यस और नो। सो अब इसको मैं बता दूँ क्यों तुम कहोगे सर ये ओमेगा के टर्म है, क्योंकि ये सर्कुलर मोशन है इसलिए ओमेगा के टर्म में कर दिया है। तो चलो बता देता हूँ, सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, एम आर ओमेगा स्क्वायर, पढ़ा है ना,
Yes sir.
और ये तो कितना होता है, M U M U M G, हाँ है ना, एम से एम क्या हो गए, Cancel, clear हो गया।
Cancel.
तो यहां से लियो भाई साहब, omega square less than और इक्वल टू, इधर कितना बचा मैंने, म्यू जी अपॉन are, बोलो यस और नो। तो अंडर रूट ले लो भाई साहब, omega less than और equal to under mu g by R, समझ में आ गया। मतलब जो मैक्सिमम वेलोसिटी होगी इसकी वो कितनी होगी? Mu g by R. Clear हो गया? मैक्सिमम वेलोसिटी क्या होगी? म्यू जी बाई are. बोलो कोई दिक्कत?
No sir.
ठीक है ना? अधिकतम से अधिकतम वेलोसिटी जो जा पाएगी वो कितनी जाएगी? म्यू जी बाई आर. ठीक है ना? हाँ, क्या दिक्कत है बेटा? कहो बेटा क्या दिक्कत है? पक्का? ठीक है ना। ये बेटा आएगा नेक्स्ट चैप्टर में। किस चैप्टर में आएगा?
Next
नेक्स्ट चैप्टर में, तो वहाँ कर लेना है इसको अच्छे से। चलिए banking of the road last में करवाऊँगा मैं। अब मैं आपको बता रहा हूँ bending of a cyclist, bending of a, अब देखो भाई साहब, आपको साइकिल को किसी पाथ पे मोड़ना है, साइकिल चलाते आप आ रहे हो गाना गाते हुए, और साइकिल को आपको किसी पाथ पे मोड़ना है।
cycle.
ये देखो ये रास्ता है, हाँ है ना, और ये आप जो है साइकिल चलाते भाई साहब यहाँ पे आ रहे हैं। ये साइकिल का अगला चक्का और ये हैंडल है, और लो, ठीक है, साइकिल का अगला चक्का है। क्लियर है भाई साहब? ये हैंडल है। अब आप ये बताइए कि बिना झुकाए साइकिल को, बिना झुकाए साइकिल को, ये क्या है? ये है नॉर्मल। क्या है बेटा ये? नॉर्मल। समझना बड़ी कलात्मक चीज है। ये जाएगा नॉर्मल, ये क्या जाएगा बेटा? नॉर्मल, क्योंकि ये है इसका, ये है इसका वेट एम जी। क्या है बेटा इसका वेट?
M G.
एम जी। ठीक है, ये क्या है इसका वेट? एम जी। अब ये बताओ मुझे कि क्या ये बिना साइकिल को झुकाए इस तरफ मोड़ सकता कि नहीं मोड़ सकता? फील करो, क्या ये मोड़ पाएगा कि नहीं मोड़ पाएगा? साइकिलिंग करते हुए पाथ में ऐसा हो नहीं सकता कि तुम थोड़ा सा ना मुड़ो। मैं कहता हूँ एक डिग्री ही मुड़ोगे, दो डिग्री मुड़ोगे, मुड़ना पड़ेगा। बोलो हाँ है ना। अब भैया जैसे ये अपने नॉर्मल से आर से मुड़ता है, ये थोड़ा सा अंदर की ओर झुकेगा क्योंकि इसको गाड़ी को मुड़ना है, आया ना। तो इसके दो कंपोनेंट बन गए, एक बन गया आर कॉस थीटा, बोलो यस और नो, आर कॉस थीटा, जो थोड़ा सा ये वेट गलत बन गया बेटा एक्चुअली, हाँ बेटा इसका वेट तो डाउनवर्ड जाएगा, इसका जो वेट है वो डाउनवर्ड जाएगा, M G. कहाँ जाएगा ये वेट? डाउनवर्ड। समझ में आया? वेट कैसा जाएगा बेटा? Downward, M G. अब आर कॉस थीटा किसको सेटिस्फाई करेगा बेटा? एम जी को। किसको सेटिस्फाई करेगा? एम जी को। और आर साइन थीटा जो है वो क्या प्रोवाइड करेगा? M V square upon R, M V square upon R. तुम देखो ना, कोशिश करके देख लो, तुम यहाँ पर आकर के मुड़ रहे हो, मुड़ रहे हो कि नहीं मुड़ रहे हो? अब एक तो तुम्हारा नीचे की तरफ वेट लग रहा है, जैसे धरती तुम्हें खींच रही है, बोलो यस और नो, एम जी से, बोलो हाँ है ना, ठीक है ना। तो अगर तुमने इस एंगल पे मोड़ रखा अपने आप को, ये, ये टोटल 90 डिग्री है, इतने पे मोड़ रखा है आपने यदि थीटा पे, तो आर कॉस थीटा किसको सेटिस्फाई करेगा बेटा? एम जी को। किसको सेटिस्फाई करेगा? एम जी को। और इसका जो कंपोनेंट दूसरा निकलेगा आर साइन थीटा, देखो ये पाथ है ना मोड़ने वाला, यहाँ पे क्या है? सेंटर। क्या है ये? सेंटर। तो सेंटर की तरफ क्या लगाएगा? सेंट्रीपिटल फोर्स, मतलब जो आर साइन थीटा है वो क्या बन जाएगा? M V square upon R. बोलो आया समझ में कि नहीं आया? आ गया ना। अब बाकी चित्र ये देखो भाई साहब, अब तुमको समझ में आएगा क्लियर। ये देख लीजिए भाई साहब, ये साइकिल, साइकिल का मास कहाँ लगेगा? नीचे,
Yes.
हाँ है ना। ये साइकिल मोड़ रखी यहाँ पे, आप बैठे हुए पीछे, तो ये आर कॉस थीटा बना कि नहीं बना? और ये क्या बन गया? R sine theta.
Theta.
R sine theta किसको बैलेंस करेगा?
M G square Yes, sir.
बोलो हाँ है ना, क्लियर है ना। तो बना देता हूँ मैं, दो डायग्राम बन जाएँगे अपने पास में साइकिल के लिए, एक दो कंडीशन बन जाएँगी, एक बन जाएगा R sine theta equal to M V square upon कितना बेटा? आर, और दूसरा बन जाएगा R cos theta equal to कितना बोलो? एम जी। दोनों को डिवाइड कर दो, आर से आर कैंसिल हो गया, साइन अपॉन कॉस कितना होता है बेटा? टेन थीटा, और ये कैंसिल हो गया एम से एम, ये बन गया बच्चे V square upon R G, तो वी स्क्वायर इक्वल टू हो गया R G tan theta, so V equal to कितना हो गया बाबू? आर जी टेन थीटा का अंडर रूट। समझ में आया? ये हो गई एंगल वेलोसिटी, ठीक है ना, of the cyclist, velocity of the cyclist. अगर आपको थीटा निकालना है तो tan inverse V square upon R G, ठीक है ना जी। थीटा निकालना है तो यहाँ से ले टेन थीटा को रोक लो, तो टेन थीटा इक्वल टू कितना? V square upon R G, so theta equal to कितना?
R G.
Tan inverse V square upon, समझ में आया कि नहीं आया?
R G.
कोई दिक्कत समझ में आया ना? हाँ, ये बनेगा कंडीशन, ठीक है। So here the reaction force component force R sine theta provide the required centripetal force. यहाँ पर जो है R sine theta centripetal force provide करेगा, ठीक है ना। आ गया समझ में? थोड़ी सी थ्योरी दी हुई ऊपर देख लेते हैं, बहुत प्यारा derivation. A cyclist provide himself necessary centripetal force by leaning inward, अपने आप को अंदर की ओर झुका करके, अंदर मतलब सेंटर की ओर झुका करके।
On a horizontal track while going round a curve let a cyclist lean towards an angle theta inwards as shown in figure. The reaction force R is resolved into the two components R cos theta and R sin theta. बोलो आ गया समझ में बेटा? ठीक इसी तरीके से बेटा एरोप्लेन की मुड़ने के लिए भी उसको सेंट्रिपेटल फोर्स चाहना पड़ता है। बोलो हाँ या ना?
Yes sir.
एरोप्लेन को मुड़ने के लिए क्या चाहना पड़ता है? सेंट्रिपेटल फोर्स। तो एरोप्लेन के जो प्रोपेलर्स होते हैं बेटा, ये एरोप्लेन का फुल ये लेंथ होती है, ये सामने एरोप्लेन आ रहा है, ये एरोप्लेन के फुल लेंथ है एल। बोलो यस और नो? ठीक है ना? एरोप्लेन की जो लेंथ है ये देखिए, ये एरोप्लेन की लेंथ है। एरोप्लेन जो है ये वर्टिकल है, क्या है बेटा ये? वर्टिकल है। और ये क्या हॉरिजॉन्टल। देखो एरोप्लेन इस पाथ पे मुड़ने जा रहा है इस तरीके से। तो मान लो जिस, जिस समय ये यहां पर है, कहां पर है? यहां पर है, देखो इस तरीके से, हम्म, ऐसे है ना। तो जिस समय ये यहां पर है तो इसके दो कंपोनेंट टूटेंगे लेंथ के, एक एल कॉस थीटा और एक एल साइन थीटा। और जो एल साइन थीटा है उसे क्या प्रोवाइड करेगा?
Centripetal.
Centripetal force. समझ में आ गया ना? तो L sine theta equal to M V square upon R और L cos theta equal to G, divide कर दिया तो वही आ गया V is equal to under root R G tan theta. समझ में आ गया?
Yes sir.
क्लियर है?
Yes sir.
हाँ। Here the required centripetal force is provided by the air lift, ठीक है ना। यहां पर जो रिक्वायर्ड सेंट्रिपेटल फोर्स है वो एयर लिफ्ट के द्वारा प्रोवाइड किया जाएगा। मतलब जब भी एरोप्लेन को मुड़ना होता है भाई साहब, तो एरोप्लेन फ्लैट ऐसे प्लेन में नहीं उड़ता बेटा भाई साहब, देखो ऐसे नहीं उड़ता, ऐसे एरोप्लेन हमेशा कैसे मुड़ता है? ऐसे तरीके से। समझ में आया ना?
Yes.
मतलब टिल्ट वे में मुड़ेगा, ऐसा आधा उठा हुआ आधा बैठा हुआ, तभी उसको घूमने का मौका मिलेगा। समझ में आया ना? देखा भी होगा आप लोगों ने टीवी वगैरह में कि जब भी मुड़ता है तो कुछ इस तरीके से मुड़ता है, ऐसा फ्लैट नहीं मुड़ता है कैरम की गोटी के जैसे, ठीक है ना। सो ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फिजिक्स के कंसेप्ट लगे हुए हैं। सो गाइज जो हमारा मेनली सिलेबस की चीज़ है वो यहाँ पर हमने फिनिश कर लिया बहुत अच्छे से। आप लोग इसको रिवाइज करिए, बहुत अच्छे से इसको करिए एक बार फिर से, और इस पर क्वेश्चन अभी हम लोग कंटिन्यू करते हैं। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. बहुत बहुत धन्यवाद।